जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका सुपर स्काई के यूट्यूब चैनल पर। तो आपके ही डिमांड पे हमारी REASONING की class शुरू हो रही और REASONING की class हमारी शुरू हो रही है फिर से classification class 3 से, ठीक है। इससे पहले अगर आपने class 1, class 2, class 3 नहीं देखी तो class ये तीनों class देख लीजिएगा कि क्योंकि इसमें हमने अपनी एनोलॉजी सादृश्यता खत्म कर दी है, ठीक है। इसके अलावा हमने classification के दो class कंप्लीट कर लिए हैं और ये हमारी तीसरी class है, ठीक है। तो आप इन सभी क्लासों को देख लीजिएगा क्योंकि आज हमारी हो रही है classification खत्म। ये classification का दो टाइप और बचा है, इसके पहले हमने तीन टाइप कंप्लीट कर ली, ठीक है। तो आप इन तीन, ऐसा नहीं है कि आप पीछे class को नहीं देखेंगे तो ये class आपको नहीं समझ में आएगी, आप सबको ये class समझ में आएगी, पर उन class को देख लेंगे तो आपको वो रिलेशन फाइंड आउट हो जाएगा कैसे हम रिलेट करके चीजों को कर पाते हैं, ठीक है। तो हम अपने classification के class 3 की तरफ आगे बढ़ते हैं। इससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ऑल पे जरूर प्रेस करिएगा, ठीक है, जिससे आपको हर class की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आइए हम अपने class को स्टार्ट करते हैं। पहला class मतलब तीसरे class का पहला क्वेश्चन, ये रहा आपके सामने क्वेश्चन। तो इसमें क्या कह रहा है सर, टाइप 4 में हमारा क्या कह रहा है सर, टाइप 4 में ये कह रहा है नीचे दी गई चार आकृतियों में से तीन आकृतियां क्या है वो डिफरेंट सेम है और एक आकृति क्या है डिफरेंट है। हमें डिफरेंट आकृति फाइंड आउट करनी है, डिफरेंट आकृति कौन सी है, ठीक है। तो हमें करना क्या होता है, हम आपको सिंपल शब्द में बता दें। सिंपल शब्द में यह है कि आपको चार आकृति दे रखी है, आपको उसमें से देखना है कौन सा डिफरेंट है कौन सा सेम है, ठीक है। अगर आप सर आप जल्दी से भी देखें क्योंकि इसमें चार कैरेक्टर है और तीन कैरेक्टर में हमारा क्या दे रखा है सर, मल्टीप्लिकेशन का साइन दे रखा है। इसके अलावा लास्ट जो ऑप्शन है उसमें हमारा क्या दे रखा है, प्लस का साइन दे रखा है। इसका मतलब प्लस वाला ऑप्शन तीन और हमारे ऑप्शंस में नहीं है, चौथे ऑप्शंस में है। इसका मतलब क्या है कि बी, डी और सी नहीं होगा, ए हमारा राइट आंसर होगा। ऐसे हम चीजों को जल्दी कर पाएंगे, ठीक है। तो इस चैनल से जुड़ने का आपका यही फायदा है कि आप चीजों को कैसे जल्दी कर पाते हैं। REASONING के क्वेश्चन सारे ही कर लेते हैं, पर जो टाइम बचाने का बात होती है, टाइम बचाने की बात होती है, वो हमारे class आप पे काम करती है कि आप कैसे चीजों की टाइम को बचा सकते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा कि जैसे चार, ये चार दे रखी है आकृतियां और इसमें कैरेक्टर कितने ज्यादा है, तो ज्यादा कैरेक्टर हो तो उस पर कैसे काम करना है, कम कैरेक्टर हो उस पर कैसे काम करना है, इन सब पे हम बताएंगे कि कैसे चीजों पे काम करना है। तो इसमें कितनी कैरेक्टर है सर, 3 3 6 3 9, इसमें 3 4 4 8 4 12 है सर, इसमें कितना है 4 4 8 2 10 है सर, इसमें कितना है सर 2 2 3 2 5 1 6 है सर, इसमें कितना है 2 2 4 है। इसका मतलब सारे भाज्य संख्याएं हैं तो हम इसके इसे आंसर नहीं मान सकते, ठीक है। पर एक चीज हम देखेंगे सर, ये चार के ग्रुप में है सर, ये तीन के ग्रुप, ये भी चार के ग्रुप में, ये दो के ग्रुप में सर, ये दो के ग्रुप में, तीन के ग्रुप में, ये अकेला है, इसके अलावा ये दो के ग्रुप में, मतलब आंसर सी हो जाएगा, आंसर थ्री हो जाएगा। तो आंसर क्वेश्चन, ये क्वेश्चन नंबर थ्री का, सॉरी क्वेश्चन नंबर टू का जो आंसर होगा वो बी होगा, क्योंकि ये जो ई है वो अकेला है, इसके अलावा जो जितने भी ई है वो क्या है हमारा सेम सेम ग्रुप में है, पर ये ई हमारा क्या है अकेले है। तो ऐसे हम चीजों को रिलेट करेंगे और ऐसे हम चीजों को करेंगे। क्वेश्चन नंबर तीन हमारा, क्वेश्चन नंबर तीन आपके सामने है कि एक फिगर दे रखी है, फिगर को आपको ढूंढना है, ठीक है। तो आप देखेंगे कि एक त्रिभुज के अंदर क्या है, एक सर्कल है, एक त्रिभुज के अंदर क्या है, एक सर्कल है, इसके अलावा एक त्रिभुज के अंदर सर्कल है, पर एक सर्कल के अंदर एक त्रिभुज है, मतलब जो हमारा डी होगा वो राइट आंसर होगा। डी किसमें है सर, डी हमारा है आंसर बी, मतलब डी को आंसर बी में मेंशन किया है ऑप्शन में, तो हमारा आंसर बी जो होगा वो राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर तीन का, ठीक है। कैसे सर, ये सर्कल है, सर्कल के अंदर क्या दे रखी है सर, सर्कल के अंदर ट्रायंगल दे रखी है, ठीक है। तो ऐसे हम चीजों को जल्दी करेंगे। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है सर, अगले क्वेश्चन में हमारे पास आकृति दे रखी है, उसमें कैरेक्टर ज्यादा है सर, कैरेक्टर देखनी है। ऐसा ही क्वेश्चन सेम आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, कैरेक्टर ज्यादा दे रखते हैं और आपके टाइम को खाना चाहते हैं वो, ठीक है। तो आप पहले ही देखेंगे कि आप चीजों को देख पाएंगे, सब में आपको पेंटागन दिखेगी, मतलब पंचभुज, सर्कल, इसके अलावा ये जो स्क्वायर है, इसके अलावा एक तीर के निशान चार हैं, ठीक है। आप देख पाएंगे सर इसमें तीर के निशान आप देखेंगे तो एक में गैप है सर, इसमें भी कुछ नहीं है सर, इसमें कुछ है पर इसमें कुछ नहीं है, मतलब आंसर जो होगा वो हमारा फिगर थ्री राइट आंसर होगा, क्योंकि चार जो तीर रखी है उसमें से एक तीर हमारा खाली होना चाहिए बीच में, पर उसमें भी कुछ लाइनें दे रखी है, इसका मतलब जो हमारा डी आंसर होगा वो राइट आंसर होगा, ना तो बी होगा, ना तो ए होगा और ना ही सी होगा, ठीक है। तो आपको आकृति को ही अलग करना है, कौन सी आकृति अलग होती है और कौन सी आकृति सेम है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन हमारा फिर दे रखा है क्वेश्चन नंबर पांच, जिसमें बहुत सारे एक्स हैं और हमें कौन सा एक्स हमारी रॉन्ग है उसे हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो फिर आप एक बार इतने आकृति इतने कैरेक्टर देख रहे हैं तो एक कैरेक्टर को आपको अलग करना है। तो आप देखेंगे सर इसमें चार कैरेक्टर है, इसमें चार देखेंगे तो हम छः हैं, इसमें देखेंगे सर हम नौ है, इसमें देखेंगे सर हम एक है, ठीक है। अगर हम देखेंगे सर ये चार है, ये छः है, ये नौ है, ये एक है। अगर हम डिवाइड करेंगे सर तो ये दो से कट जाएगा, ये भी तीन, दो से या तीन से कट जाएगा सर, ये कट जाएगा, पर एक तो अपने से कटता है और किसी से नहीं कटता, ठीक है। इसका मतलब क्या है सर, ये अभाज्य संख्या वाले हमारे ट्रिक से लग रहा है, इसका मतलब आंसर जो आकृति फोर होगी वो हमारा राइट आंसर होगी, ना तो ए होगा, ना तो बी होगा और ना ही डी होगा। तो कैसे क्वेश्चंस को धुआं धुआं हम कर रहे हैं वैसे ही चीजें आपको करनी है। आपके दिमाग में तुरंत क्लिक करने जानी चाहिए कि कौन सा आंसर होगा, कौन सा हमारा राइट है होगा, कौन सा रॉन्ग होगा। जो रॉन्ग होगा उसे हटा के जो राइट होगा उसे हम चीजों को करेंगे, ठीक है। अब आप देख पा रहे होंगे कि एन आर डी और के दे रखा है और हमें क्या करना है सर, हमें चीजों को देखना है कौन सा हमारा सेम है और कौन सा हमारा सेम नहीं है। हम देखेंगे सर, हम लिखते हैं एन को ऐसे और ये 90 डिग्री मूव कर जा रही, वो भी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। हम आर को ऐसे लिखते हैं, ये 90 डिग्री मूव कर जा रही क्लॉकवाइज डायरेक्शन। इसके अलावा सर हम डी लिखते हैं, डी को हम घुमाएंगे 90 डिग्री मूव कर जा रही कौन से डायरेक्शन में, क्लॉकवाइज डायरेक्शन। इसके अलावा सर हम के को देखेंगे तो के को सर हम ऐसे लिखते हैं, अगर वो 90 डिग्री मुड़ के मुड़ेगी तो के ऐसे होना चाहिए, पर उसने उल्टा दे रखा है, मतलब आकृति फोर हमारा राइट आंसर होगा। आंसर हमारा ए होगा, ना ही सी होगा, ना ही बी होगा और ना ही डी होगा। ए हमारा राइट आंसर होगा, क्योंकि आकृति चार में जो घुमाने का डायरेक्शन है वो हमारा क्या है, अलग है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है सर, क्वेश्चन नंबर छः हो गई, सात है क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर सात, क्वेश्चन नंबर सात फिर हमारे सामने फूल लेके आई है क्वेश्चन नंबर सात। हम इसका स्वागत फूलों से करेंगे। क्वेश्चन नंबर सात कैसे होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सात में फूल दे रखा है, उसमें कुछ पत्तियां दे रखी है, हमें देखना है कि कौन सा अलग है, ठीक है। अगर हम देखेंगे सर, इसके पत्ती का डायरेक्शन एक ऊपर है एक नीचे है, मतलब अपोजिट है। इसके फूल का डायरेक्शन एक ऊपर है एक नीचे है, मतलब ये अपोजिट है। इसके फूल का डायरेक्शन एक ऊपर है एक नीचे अपोजिट है, पर इसके फूल का इसके पत्ती का डायरेक्शन, फूल का सॉरी पत्ती का डायरेक्शन आप देखेंगे दोनों सेम है, इसमें अपोजिट है, इसमें भी अपोजिट है, इसके अलावा इसमें भी अपोजिट है। किसमें, ए बी और डी में तो अपोजिट है, पर सी में सेम है। इसका मतलब आंसर ए हमारा आंसर होगा, ना ही डी होगा, ना ही सी होगा, ना ही बी होगा और ना ही डी होगा। मतलब सात का जो आंसर होगा वो हमारा सी राइट आंसर होगा। कौन सा, सी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आठ, क्वेश्चन नंबर आठ हमारे सामने, क्वेश्चन नंबर आठ के सामने हम पढ़ते हैं। देखिए ये सर्कल दे रखी है और इसी सर्कल में आपको फाइंड आउट करना है कि कौन सा सही आंसर है, ठीक है। अब आप जल्दी से देख पा रहे होंगे चीजों को, अगर आपकी थिंकिंग पावर तेज होगी तो आप एक चीज को देख पा रहे होंगे सर, ये जो तीन लाइनें हैं, ये तीन लाइनें हैं, ये तीन लाइनों को आप एक बार देखेंगे ये वाली, तो आप देखेंगे ये लाइन यहाँ से कटी हुई है, इसका मतलब जो बी हमारा राइट आंसर होगा। इसके अलावा इसमें दो दो सर्कल, सारे में दो सर्कल है, इसके अलावा एक छोटा सर्कल है, उसके अलावा एक बड़ा सर्कल है, तो सारे में सेम है, ठीक है। सिर्फ बी हमारा राइट आंसर होगा, मतलब ये हमारा राइट आंसर होगा, ना तो ए होगा और ना ही सी होगा और ना ही डी होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा कितना है सर, अगला क्वेश्चन हमारा नौ नंबर। कौन सा नंबर सर, अगला क्वेश्चन हमारा नौ नंबर है और नौ नंबर क्वेश्चन का आप आंसर देंगे। नौ नंबर क्वेश्चन हमें क्या कह रहा है, ठीक है। तो हम देख पाएंगे सर नौ नंबर क्वेश्चन में, सर हम देख पाएंगे नौ नंबर क्वेश्चन में, तो हम देखेंगे सर एक ट्रायंगल है, जैसे एक ट्रायंगल है और इसके अंदर एक चार भुज वाला आकृति है, स्क्वायर है। फिर देखेंगे सर एक मान लीजिए स्क्वायर है, इसके अलावा एक पेंटागन है, कौन सा, एक पेंटागन है। इसके अलावा देखेंगे सर इसमें एक पांच भुज वाली आकृति है, उसके अंदर क्या है, एक छह भुज वाली आकृति ये सर, छह भुज वाली। तो फिर हम देखेंगे सर एक ये जो है सर हमारी छह भुज की आकृति है, और उसके अलावा इसके अंदर होनी चाहिए सात भुज की आकृति, पर देख कितनी रखी है सर, चार भुज की आकृति, मतलब डी हमारा राइट आंसर होगा, डी हमारा राइट आंसर होगा, ना तो बी होगा, ना तो ए होगा और ना ही सी होगा। तो देख पा रहे हैं कैसे हम क्वेश्चंस को कर पा रहे हैं, ठीक है। यही है Super Sky Classes की ताकत कि आप चीजों को अगर बेसिक से करेंगे तो चीजों को उड़ा देंगे, ठीक है। अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस, और इस टाइप का लास्ट क्वेश्चन हमारे सामने, इस टाइप का हमारा लास्ट क्वेश्चन आपके सामने है, तो आप इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर तो जरूर करेंगे। आपके सामने बहुत सारे कैरेक्टर दे रखे हैं, कितने बहुत सारे कैरेक्टर हैं, और कौन सा कैरेक्टर मिस है या कौन सा कैरेक्टर कह सकते हैं सर आधा है, हमें उसे देखना है, ठीक है। तो हम देखेंगे सर एफ सब में है सर, टू सब में है सर, एंड का साइन सब में, इसके अलावा यू सब में है, एच हैशटैग सब में है, स्टार सब में है, परसेंटेज सब में है, ये जो ब्रैकेट है ये भी दो में सब में है। पर आप देख पाएंगे जो लहर सी बनी है एक, ये आप देख पाएंगे, अगर मैं इसे एक बार साफ करके दिखाऊं तो आप देखेंगे कि इसमें तो सर एक बार ऊपर एक बार नीचे एक बार ऊपर एक बार नीचे, इसमें एक बार ऊपर एक बार नीचे एक बार ऊपर एक बार नीचे, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, पर इसमें देखेंगे तो ऊपर गई नीचे गई फिर ऊपर गई नीचे आई नहीं। अगर ये नीचे नहीं आई तो हम भी इसे क्या करेंगे, ऊपर भेजेंगे, मतलब इसका ए आंसर होगा, ना तो सी होगा ना तो डी होगा और ना ही बी होगा, ठीक है। तो देख पा रहे हैं कैसे चीजों को कर रहे हैं हम, सरसरी निगाह से क्या कर रहे हैं, पहले सरसरी निगाह से चीजों को देख रहे हैं, फिर उसके बाद हम फाइंड आउट कर रहे हैं कौन सा आंसर होगा, ठीक है। तो अगले टाइप की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। अगला टाइप जो बहुत इंपॉर्टेंट है और हर एग्जाम में पूछा जाता है, पर आपके पसीने छुड़ा सकता है वो टाइप। कौन सा टाइप है सर? तो ये आपके सामने वो टाइप, ठीक है। अब आपको उस टाइप को देखना है कि कैसे होता है वो टाइप, वो टाइप आपके सामने आ गया, ठीक है। अब आप देखेंगे सर ये टाइप कैसे है, ठीक है, वो टाइप हमारा कैसे है, आप यहाँ पे ए है, क्या है सर, ए है, ठीक है। तो आप देखेंगे उस टाइप को देखेंगे तो पहले लिखा है क्या, चाइना, क्या लिखा है चाइना, दूसरा डबल ई एफ टी, इसके अलावा टी I L E R, इसके अलावा टी ई आर एम ई, ठीक है। तो आप इसे देख पाएंगे, अगर आप इसे सही से अरेंज करेंगे। हमें करना क्या होता है कि जैसे मैंने लिखी अपना नाम double E double E N J A R, ठीक है। अब हमें इसे एक क्या करना है, मीनिंगफुल सेंटेंस बनानी होती है और उसे देखना होता है कि वो चारों ऑप्शन में सेम है या नहीं है। जैसे मैंने इसे अब अरेंज किया तो मैंने क्या लिखा, N double E R A J, Neeraj हो गया ना। वैसे हमें इसे मीनिंगफुल एक सेंटेंस बनाना होता है, ठीक है। आप डायरेक्शन भी पढ़ सकते हैं कि रीअरेंज करना है हमें क्या और एक मीनिंगफुल सेंटेंस बनानी है, इसके बाद हमें डिफरेंट फाइंड आउट करनी होती है, ठीक है। तो हम देखेंगे C H A I N chain होता है, इसके अलावा F double E T feet जिसे हम फुट कहते हैं हिंदी में, इसके अलावा L I T E R क्या होता है सर, लीटर होता है, इसके अलावा M E T R E क्या होता है सर, मीटर होता है। मतलब ये भी मेजरमेंट, ये भी मेजरमेंट, ये भी मेजरमेंट, ये हमारा चेन, मतलब चेन हमारा अलग हो गया, मतलब आंसर हमारा आंसर ऑप्शन ए हो गया, ना ही ऑप्शन बी होगा, ना ही ऑप्शन सी होगा और ना ही ऑप्शन डी होगा। तो हमें ये देखना है कि कौन सा इसमें अलग है और कौन सा सेम है। तो ये तीनों मेजर हो मेजरमेंट से रिलेटेड है और वो हमारा अलग है। क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर बारह आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर बारह का आप आंसर देंगे, क्वेश्चन नंबर बारह हमारा कैसे होगा, ठीक है। अब फिर आपको अगर हफ्तों के नाम याद है तो चीज़ों को आप जल्दी कर पाएंगे, ठीक है। अब आप देख पा रहे होंगे सर ये हमारा क्या है, तो ये हमारा सर मंडे है। क्या है, M O N D A Y Monday. इसके अलावा इसे देख पाएंगे तो ये है T U E S D A Y Tuesday. इसके अलावा आप इसे देखेंगे सर ये हमारा क्या है sir, F R I D A Friday. अब आप इसे देखेंगे तो ये हमारा क्या है sir, H O L I D A A Y Friday, अरे हॉलीडे, ठीक है। तो हॉलीडे हमारा अलग हो गया। इसके अलावा ये सारे क्या है हमारे दिन के नाम है, तो ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा। आंसर हमारा क्या होगा, holiday. Option number D is the right answer, ठीक है। तो आप अगर आपको मीनिंग याद है, मीनिंग तो आप, आप इस चीजों को कर पाएंगे, इसके अलावा आप चीज को नहीं कर पाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन नंबर तेरह आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर तेरह को आप कैसे टैकल करते हैं ये अब आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। मैं यहाँ पे जल्दी कर रहा, पर आप क्या करेंगे, आप वीडियो खोलेंगे, उसे पॉज करेंगे, कोशिश करेंगे कि खुद आंसर दे, ठीक है। फिर उसके बाद वीडियो चालू करके आंसर को देखेंगे। ऐसे करनी होती है क्वेश्चंस, ठीक है। एक बार आप बीस क्वेश्चन कर लेंगे, उसके बाद आपकी प्रैक्टिस बन जाएगी, आप किसी भी किताब से आगे के क्वेश्चन कर सकते हैं। इसके अलावा ये सफिशियंट। अगला क्वेश्चन हमारे सामने आधे पे रुक गया था, क्या ये क्वेश्चन आपको करना है, ठीक है। ये क्वेश्चन हमें कैसे करना है ये हम देखें। तो सर इस क्वेश्चन को सर कैसे करना है, क्वेश्चन नंबर तेरह, तो हम देखेंगे सर ये क्या है, सर हम देखेंगे सर ये क्या है, सर ये है हमारा N O S N O O S E. इसके अलावा सर ये, इससे पहले देखते हैं सर ये क्या है, sir N A I L nail मतलब नाखून। इसके अलावा ये देखेंगे sir H E A हेड, ठीक है। इसे हम देखेंगे सर ये क्या है sir, W A L walk, walk मतलब घूमना होता है, मतलब ये हमारे अंग हो गए, ये भी हमारा शरीर से संबंधित हो गया। इसके अलावा ये भी हमारा शरीर से संबंधित हो गया, मतलब ये हमारा एक्शन है, मतलब आंसर हमारा क्या होगा, आंसर बी होगा, ना ही आंसर डी होगा, और ना ही आंसर ए होगा, और ना ही आंसर सी होगा, ठीक है। तो आप चीजों को कितनी जल्दी पकड़ पाते हैं ये आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौदह, क्वेश्चन नंबर चौदह आपके सामने, क्वेश्चन नंबर चौदह को करने की कोशिश कीजिएगा सर। चौदह, क्वेश्चन नंबर चौदह हमारा कैसे होगा, ठीक है। अब आप देख पाएंगे सर क्वेश्चन नंबर चौदह हमारा कैसे होता है। तो क्वेश्चन नंबर चौदह में हम देखेंगे सर, ये हमारा सर एक देख पाएंगे सर, ये हमारा रिलेट कर रहा है एच ए आर हार्ट। इसके अलावा सर ये हमारा क्या है, तो kidney, K I D N Y, क्या है सर, किडनी। इसके अलावा सर हम इसे देखेंगे तो हमारे फेफड़े की जो इंग्लिश होती है वो होती है क्या सर, लंग होती है हमारे फेफड़े की इंग्लिश, ठीक है। इसके अलावा सर इसे देखेंगे तो ये क्या होता है सर, आर आई वी आर, ठीक है। तो ये जो किडनी है, हार्ट है, लंग है, ये हमारा क्या है सर, शरीर से संबंधित है। इसके अलावा जो नदी है, रिवर है, वो भी हमारे <laughs> शरीर से संबंधित है। किसके किसके शरीर में रिवर पाई जाती है, तो सर ये रिवर जो हो गई वो अलग हो गई। इसके अलावा ए, सी और डी जो होगा वो हमारा आंसर नहीं होगा, जो बी होगा वो राइट आंसर होगा। अगर मैं लाइव होता तो बहुत सारे कमेंट सेक्शन में देखता बी भी आंसर करते, ये बी वाला आंसर बहुत सारे करते, ठीक है। तो शायद अब तो आंसर नहीं कर रहे होंगे आप, समझदार हैं आप। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपके सामने दहाड़ता हुआ क्वेश्चन, चीखता हुआ क्वेश्चन, जैसे शेर गरजते हैं वैसा क्वेश्चन। अब तो मैंने हिंट भी दे दी, अब तो बता दो आंसर, ठीक है। तो इसमें क्या करना है, हमें आंसर फाइंड आउट करनी है, चीजों को सही करना है। तो हम क्या देखेंगे सर, ये है sorry T I G E R tiger, T I G E R, ठीक। इसके अलावा इसे देखेंगे तो C H double E E A H ता। इसके अलावा इसे देखेंगे सर तो ये क्या है sir, panther, P A N T H E R, panther. इसे हम देखेंगे सर ये क्या है सर, डी डबल ई आर, ठीक है। ये डियर है ना कि ये है, बहुत सारे तो इसे भी कर रहे होंगे, <laughs> ये डियर नहीं है, हमारा डियर है। तो हम चार ऑप्शन में ये देख पाएंगे सर, ये चारों क्या है सर, जानवर है। ये चारों क्या है सर, जानवर है, पर इन जानवरों में भी कुछ खासियत होती है, हमें वो देखना है। तो सर हम ये देखेंगे सर जो टाइगर, चीता है, पैंथर है, वो हमारा क्या है, मांसाहारी है। इसके अलावा जो डियर है वो शाकाहारी है। इसका मतलब आंसर डी हमारा राइट आंसर होगा, ना तो सी होगा, ना तो ए होगा, ना तो बी होगा, ठीक है। तो कैसे चीजों को आप जल्दी कर पाएंगे, इसका वही आंसर है, जब तक आप इन्हें एक मीनिंगफुल वर्ड नहीं, एक मीनिंगफुल स्ट्रक्चर में नहीं क्रिएट कर पाएंगे, ठीक है, वर्ड में।
क्वेश्चन नंबर सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह आपके सामने, क्वेश्चन नंबर सोलह आपके सामने ये रहा, आप इस चीज को करेंगे, ठीक है, को कर लेंगे, हम समझदार हैं, हम लिसन केयरफुली इस चीज को करेंगे। कैसे? लिसन केयरफुली, ठीक है। तो हम देखेंगे सर ये क्या है सर, इसे ए आर सी मतलब सी ए आर कार है। इसके अलावा सर इसे देखेंगे यू एस बी मतलब बी यू एस है। इसे देखेंगे हम सी वाई सी एल ई है, साइकिल, ठीक है। तो हम सर इसे देखेंगे तो ये है हमारा S E A L scale है, ये हमारा स्केल है, मतलब आंसर सी होगा, ना तो ए होगा, ना तो बी होगा, ना तो डी होगा, क्योंकि ये सारे हमारे चलने के साधन है। इसके अलावा ये हमारा स्केल क्या है, मेजरमेंट का साधन है, ठीक है, मेजरमेंट का इक्विपमेंट है, इसलिए हमारा सी आंसर होगा, ना तो ए होगा, ना तो बी होगा, ना तो डी होगा, तो हमारा आंसर सोलह का सी होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर हम बढ़ते हैं सत्रह की तरफ, और थोड़ा सा हमें क्वेश्चन नंबर सत्रह में क्या करना है सर, क्वेश्चन नंबर सत्रह में हमें थोड़ी सी करेक्शन करनी है सर, वो कहाँ करनी है, वो हमें करनी है। यहाँ पे एफ नहीं होगा, तो इस बात का आप ध्यान, अब आप चीज़ों को करेंगे, ठीक है। तो हम कहेंगे सर अब ये क्या बन रहा है सर, अब हम इसके मीनिंग को फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। जो जो फाइंड आउट कर लिए हैं उनके लिए तो तालियां, क्योंकि ये क्वेश्चन सबके बस की नहीं है, ठीक है। तो एक बार आप अपने लिए ताली बजाएंगे कि हम इस चीज़ को कर पा रहे हैं, और जो नहीं कर पाए हैं तो वो निराश नहीं होंगे, भागेंगे नहीं, क्योंकि यहाँ पे भाग जाएंगे आप, पर एग्जाम सेंटर से आप भाग नहीं पाएंगे, और ये कभी-कभी एक ही क्वेश्चन से आपका सिलेक्शन रुक सकता है, तो इस बात का आप ध्यान देंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह में हम देखेंगे तो सर ये क्या है sir, S M E double L, smell मतलब क्या होता है सर, जो सुगंध वगैरह है, तुम स्मेल नहीं समझते आप, ठीक है, सुगंध वगैरह। इसके अलावा हियर, हियर मतलब सुनना, एच ई ए आर, ठीक है। इसके अलावा इसे देखेंगे तो सर ये होता है ए एस ए एस ई। इसके अलावा ये क्या है सर, ये है हमारा थिंक, टी एच आई, ठीक है। तो आप ये देखेंगे सर जो हमारा इसका मतलब आप समझ पा रहे हैं, जैसे चिढ़ना, आपने मर्सी सुना होगा कि बस भी करो अब करना यू टीज, हाथों को जोड़ के कहता हूँ प्लीज, तो ये आपने गाने सुन रखे होंगे, टीज का मतलब आप सब बहुत सारे समझ पा रहे होंगे, रैप है। तो वैसे ये क्या है सर, ये भी हमारा फीलिंग से, ये भी हमारा फीलिंग से, ये भी हमारे थिंक सोचने से, फीलिंग से। इसके अलावा जो टीज है बाहर जो चिढ़ने वाली बात होती है, ये हमारा राइट आंसर होगा, ठीक है। और हमारा सी नहीं होगा, हमारा ए नहीं होगा, हमारा बी नहीं होगा, ठीक है। तो ये आप चीज़ों को समझ पा रहे होंगे कि कौन सा आंसर हो सकता है, ठीक है। ये थोड़ा सा मुश्किल होगा अगर आपको मीनिंग वगैरह नहीं पता, टी कभी कभी दिमाग में नहीं आता कि थिंक से भी, इससे थिंक भी बन सकती है, ठीक है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन हमारे सामने अट्ठारह नंबर क्वेश्चन आपके सामने, अट्ठारह नंबर क्वेश्चन हमारे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, तो अगला क्वेश्चन हमारे सामने है L A C F C, इसके अलावा बहुत सारे वर्ड दे रखी हैं, इसके अलावा बी यू, इसके अलावा, ठीक है। तो हम देखेंगे sir C A L F, calf, calf मतलब होता है गाय के बच्चे को हम क्या कहते हैं सर, कल्फ कहते हैं, ठीक है। इसके अलावा सर इसे देखेंगे तो सर ये है हमारा कब, सी यू बी, कब होता है सर, शेर के बच्चे को हम क्या कहते हैं सर, कब कहते हैं, सी यू बी. इसके अलावा ये देखेंगे सर ये है हमारा duckling, C U D U C K L I N G, duckling होते हैं बतख के बच्चे को हम क्या कहते हैं सर, डकलिंग कहते हैं, ठीक है। तो गाय का बच्चा, शेर का बच्चा, बतख का बच्चा। के अलावा जो ये है वो है H I R H I R E L I N N G, ठीक है, R E L I N G, hireling. Hireling होते हैं जैसे जैसे किसी को पैसे दे के हम काम करवाते हैं तो उसे कहते हैं, जैसे हायर करते हैं ना किसी को, हायर करते हैं काम करवाने के लिए, तो वैसे ही ये हायरलिंग हो गया, ठीक है। तो हायरलिंग होता है किसी को पैसे दे के काम करवाना, ठीक है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा हमारा, इसका जो आंसर होगा, आंसर हमारा सी होगा, क्योंकि ये सारे बच्चे से रिलेटेड कर रहे हैं, पर वो हमारा एक अलग डायरेक्शन में जा रहा, तो हमारा ये राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, ठीक है, क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपके सामने है। तो इस ये थोड़ा सा टफ है, नहीं तो मैं आपको होमवर्क देता। अगला क्वेश्चन ट्राई करेंगे कि हम आपको होमवर्क देंगे, ये मैं आपको बता दे रहा ये क्या होगा इसका आंसर, ठीक है। तो आप कोशिश करिएगा, पर मुझे पता है कि नब्बे परसेंट मैं चैलेंज करता हूं कि नब्बे परसेंट लोग इस क्वेश्चन को नहीं कर पाए, ठीक है। तो आप कोशिश कीजिएगा कि आप मेरे चैलेंज को गलत कर सकते हैं। कैसे आंसर देके आपको, मुझे कैसे पता चलेगा आंसर दे, आप दे रहे हैं, पता चल जाएगा, क्योंकि मैं आपका क्या हूँ, कार्डियोलॉजिस्ट, आपके दिल की सारी बातें जानता हूँ मैं। तो ये क्या हो गया सर, ये हो गया C L O V E, clove मतलब क्या होता है सर, क्लोव मतलब होता है लौंग, लौंग वगैरह जानते हैं ना। इसके अलावा सर ये क्या है, तो ये इसमें आई होगा, आई, वाई नहीं होगा। C H I double L I, chilli मतलब क्या होता है सर, चिली मतलब होता है मिर्च, जो कि लाल कलर से होती है और हम रेड पेन से लिख रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा सर ये क्या है सर, ये है हमारा cumin, Q M I N, cumin, cumin का मतलब क्या होता है sir, sorry cumin, Q M I, cumin का मतलब क्या होता है सर, क्यूमिन का होता है मतलब जीरा। इसके अलावा सर ये क्या है सर, ये हमारा है C L O T H, cloth, cloth का मतलब क्या होता है सर, कपड़ा, मतलब ये हमारा नहीं होगा, ये हमारा नहीं होगा, ये हमारा नहीं होगा, आंसर हमारा सी होगा, C is the right answer, C इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। तो आज आपके सामने लास्ट क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन आप देखें या ना देखें, ये क्वेश्चन रहेगा आपका होमवर्क। क्या रहेगा सर? ये क्वेश्चन आपका होमवर्क रहेगा और आप इसे हमें क्या बताएंगे सर? इसे आप हमें बताएंगे कमेंट सेक्शन में। कहाँ सर? कमेंट सेक्शन में आपको ये हमें कमेंट सेक्शन में आपको ये हमें बताना होगा। कहाँ पे सर? कमेंट सेक्शन। कहाँ पे सर बताना होगा? इसे आपको हमें कमेंट सेक्शन में बताना होगा और सभी लोग बताएंगे, जितने भी वीडियो देखेंगे सारे लोग बताएंगे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर, ना कि फालतू बातें लिखेंगे इसकी सर बहुत अच्छा लग रहा, बहुत ये लगा। मैं समझ रहा कि अच्छा लगता है तो आप वीडियो को लाइक कर दिया कीजिए, वीडियो को शेयर कर दिया कीजिए, पर कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे तो इससे ये होता है कि मुझे ये पता चलेगा कि जो मैं पढ़ा रहा वो आप सीख पा रहे हैं, ठीक है। अगर 19 क्वेश्चन मैंने बताई और सिर्फ आप 19 क्वेश्चन सीखे तो उसका मतलब ये थोड़ी है कि सारे 19 ही उसको एग्जाम में किसी एक शिफ्ट में पूछे जाएंगे, ऐसा नहीं होता। कभी-कभी क्वेश्चन अलग भी पूछ लिया जाता है, पर क्या होता है कि मेथड सेम होता है, चीज़ों को करने का तरीका सेम होता है, ठीक है। तो आप इसे कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे, ठीक है, ठीक है। पर मैं अगर आंसर बता दूं इसका क्या होगा, तो आंसर हमारा ये होगा, पर आपको ये नहीं लिखना कि आंसर ये होगा I F R, ऐसे नहीं लिखना। इसे तो सबसे पहले आपको मीनिंगफुल बनाना है और फिर मीनिंगफुल बना के फिर आंसर लिखना है, ठीक है। आंसर भी मैंने आपको बता दिया, पर आपको इसे मीनिंगफुल बनाना है। मैं देखना चाहता हूं कि आप इस मीनिंग को खोज पाते हैं या नहीं खोज पाते, ठीक है। तो कैसा लगा वीडियो? वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए, इसके अलावा इस वीडियो को शेयर भी किया कीजिए, ठीक है। सुपर स्काई की टीम हम पूरी मेहनत से आपकी तैयारी के लिए, और ये ऐसा नहीं है कि ये BSF के लिए है, ये आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, जिस एग्जाम में REASONING पूछी जाती है उस एग्जाम के लिए ये है। क्योंकि जितने भी मैं कुछ करा रहा, जितने भी टॉपिक करा रहा मैं, चाहे एनालॉजी करा रहा, तो एनालॉजी का कोई भी टॉपिक नहीं बचा आपके पास। कोई मुझसे ये कह दे कि सर हम ये टाइप मुझसे छूट गया, या classification आज खत्म हो गया तो classification का अब कोई भी टाइप नहीं बचा कि सर अब ये टाइप भी कराना है। अब वो अलग बात है कि अब मल्टीपल प्रैक्टिस करनी है। अब मैं चाहूँ तो यहाँ पे 200 क्वेश्चंस ला के आपको प्रैक्टिस करवा सकता हूँ, पर इससे क्या होगा, इससे आपका समय खराब होगा, ठीक है। मेरा तो काम ही यही है पढ़ाना, ठीक है, आपको समझाना, पर इससे आपका टाइम खराब होगा। मैं जितनी देर में 10 क्वेश्चन कराऊंगा उतना आप सेल्फ स्टडी करके ज़्यादा करा कर सकते हैं, 10 कर सकते हैं, 20 कर सकते हैं, ठीक है। तो आपका क्या फर्ज बनता है कि दो क्वेश्चन, ये दो जो चैप्टर हो चुके हैं उसके कम से कम, कम से कम आप 50-60 क्वेश्चंस लगाने की कोशिश कीजिए, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि सारे स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने तैयारी को जोरों से कर रहे होंगे, ठीक है। तो जय हिंद, जय भारत।